नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। तो आज हम करेंगे अध्याय दो गधों का बोझ। ये केवल आपके लेसन दिया हुआ है पठन हेतु, यानी केवल पढ़ने के लिए है, इसका कोई नंबर नहीं है। फिर भी मैं आपको पढ़कर इसे समझा देती हूँ। एक बार बादशाह अकबर, बादशाह का मतलब होता है राजा, किंग अकबर और उनका शहज़ादा तथा बीरबल प्रातःकालीन सैर पे गए। तो किंग अकबर, उनका प्रिंस और बीरबल जो है वो मॉर्निंग वॉक के लिए गए। आज सुबह का मौसम बहुत सुहावना है, सुगंधित समीर तन मन को प्रफुल्लित कर रही है। तो किंग है वो बोल रहा है कि आज जो मौसम है वो बहुत ही लवली है और जो जो हवा बह रही है उसके अंदर भी एक फ्रेग्रेंस है, जिससे क्या हो रहा है मैं बहुत ही अच्छा फील कर रहा हूँ। सही कह रहे हैं जहाँपना, मनमोहक वातावरण ने सुबह की सैर का आनंद ही दुगना कर दिया है। तो बीरबल बोलते हैं कि आप सही कह रहे हैं, जहाँपना का मीन्स भी होता है किंग। ये जो आसपास का एनवायरनमेंट है वो बहुत अच्छा है और इससे हम जो मॉर्निंग वॉक कर रहे हैं वो भी बहुत अच्छा लग रहा है। तो इस वाले चित्र में आप देखिए, ये है प्रिंस, ये है किंग और ये है बीरबल। सुहावने मौसम के कारण वे चलते चलते बहुत दूर निकल गए, मतलब उनका वॉक थोड़ा डिस्टेंस तक हो गया। अब तक सूरज की गर्मी काफ़ी बढ़ चुकी थी और धूप भी आसानी हो गई थी। हालांकि वे मॉर्निंग वॉक पे निकले थे लेकिन बहुत दूर चले गए तो क्या हुआ, टेम्परेचर हाई होने लगा और जो सनलाइट थी वो भी थोड़ा सा चुभने लगी। बादशाह ने अपना लबादा उतारकर बीरबल के कंधे पर रख दिया और बोले, अब हमें वापस चलना चाहिए। तो राजा ने, किंग ने एक बहुत कोट टाइप का बड़ा सा कोई कपड़ा पहना था, वो उतार के और बीरबल पे रख दिया और बोले वापस चलते हैं। शहजादे ने भी अपना लबादा उतार कर बीरबल के कंधे पर रख दिया और बोला, मुझसे भी गर्मी सही नहीं जा रही। तो जो उनका प्रिंस था उसने भी अपने कपड़े उतार के बीरबल के कंधे पे रख दिए। चलते चलते बादशाह की नज़र बीरबल पर पड़ी, उन्हें मजाक सूझा। तो बादशाह जो हैं वो जब जा रहे थे उन्होंने देखा बीरबल के ऊपर इतने सारे दोनों कपड़े बड़े बड़े लगे हुए हैं, तो उनको जोक आया। उन्होंने कहा, बीरबल अब तो तुम्हारे पास एक गधे का बोझ हो गया है। तो वो बोले कि एक डंकी जितना बोझ उठा सकता है उतना तुमने एक डंकी के बराबर बोझ उठा रखा है। जहाँ पर ना एक नहीं बल्कि मेरे ऊपर तो दो दो गधों का बोझ है। बीरबल जो है वो उल्टा बादशाह के ऊपर ही जोक कर देता है कि आप तो बोल रहे हो एक गधे का, लेकिन मेरे ऊपर तो दोनों गध, दो दो गधों का बोझ है, मतलब दोनों को वो गधा बोल देता है। यह सुनकर पहले तो बादशाह और जहाँ शहज़ादा झेप गए, मतलब परेशान हो गए, और फिर वे खिलखिलाकर हंस पड़े। जब उन्हें अच्छे से पता चला तो फिर कि ये तो एक जोक है, तो वो सब मिलकर हंसने लगे। इसी के साथ ये अध्याय समाप्त होता है। आशा करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा।